लोकसभा चुनाव के नतीजों का सभी को इंतजार है और महज नतीजे आने में चंद दिन ही शेष बचे हैं। ऐसे में राजस्थान की सभी 25 लोकसभा सीटों पर BJP जीत का दाव कर रही है। हालांकि केंद्रीय मंत्री अमित शाह एक सभा में भाषण देते हुए कह चुके हैं कि राजस्थान में BJP को एक दो सीट का नुकसान हो सकता है, लेकिन phalodi satta bazaar के जो ताज़ा भाव सामने आए हैं वो BJP की नींद उड़ा सकते हैं। हालांकि the Nagari news phalodi satta bazaar के भाव की पुष्टि नहीं करता है, लेकिन phalodi satta bazaar का अनुमान है कि भाजपा को राजस्थान की छह सीटों पर बड़ा झटका लग सकता है। नमस्कार, आप देख रहे हैं The Nagari News, मैं आपके साथ दीपेंद्र कुमावत। दरअसल बात करते हैं उन छह लोकसभा सीटों की जिन पर भाजपा की चिंता लगातार बढ़ी हुई है और ताज़ा भावों ने भाजपा की चिंता को लगातार बढ़ा दिया है। आपको बता दें कि दौसा लोकसभा सीट पर भाजपा उम्मीदवार कन्हैयालाल मीणा का भाव एक पॉइंट तीस रुपये और कांग्रेस प्रत्याशी मुरारीलाल मीणा का भाव साठ पैसे है। बताया जा रहा है कि किरोड़ीलाल मीणा को लेकर दौसा लोकसभा सीट लगातार चर्चा का विषय भी बनी हुई है। करौली धौलपुर लोकसभा क्षेत्र की बात करें तो यहाँ भाजपा प्रत्याशी इंदू देवी जाटव का भाव एक पॉइंट पचास रुपये और कांग्रेस के प्रत्याशी भजनलाल जाटव का भाव चालीस पैसे बताया जा रहा है। सीकर लोकसभा सीट पर भाजपा के उम्मीदवार सरस्वती सुबेदानंद का भाव एक पॉइंट पचास रुपये और इंडिया गठबंधन के प्रत्याशी रहे अमराराम गोदारा का भाव पचास पैसे बताया जा रहा है। तो वहीं झुंझुनू लोकसभा सीट पर बड़ा उलटफेर देखने को मिल सकता है। यहाँ भाजपा के उम्मीदवार शुभकरण चौधरी का भाव एक पॉइंट तीस रुपये और कांग्रेस प्रत्याशी बरजेंद्र ओला का भाव साठ पैसे बताया जा रहा है। हालांकि शुभकरण चौधरी 2023 में विधानसभा चुनाव भी हार चुके हैं। और अगर चूरू लोकसभा सीट की बात करें तो भाजपा उम्मीदवार देवेंद्र झाझड़िया का भाव एक पॉइंट पच्चीस रुपये और भाजपा से बागी हुए कांग्रेस के राहुल कस्वा का भाव साठ पैसे बताया जा रहा है। राहुल कस्वा भाजपा से बागी होकर कांग्रेस में गए थे और कांग्रेस ने उन्हें टिकट देकर चुनावी मैदान में उतारा था। तो बात करें नागौर लोकसभा सीट की, वहां पर भाजपा प्रत्याशी ज्योति मिर्धा का भाव एक पॉइंट बीस रुपये और इंडिया गठबंधन के प्रत्याशी हनुमान बेनीवाल का भाव पचास पैसे है। यहाँ हनुमान बेनीवाल ज्योति मिर्धा से आगे नजर आ रहे हैं। हालांकि आपको बता दें कि phalodi satta bazaar में जिसके भाव जितने कम होते हैं उतने ही उसके जीतने के चांस ज़्यादा होते हैं। phalodi satta bazaar के ताज़ा भावों ने राजनीतिक पार्टियों की टेंशन तो बढ़ा दी है। हालांकि किस सीट पर कौन सी पार्टी के प्रत्याशी की विजय होगी इसकी घोषणा तो चार तारीख को ही होगी। लगातार ऐसी लोकसभा चुनाव से जुड़ी खबरें देखने के लिए आप हमारे साथ बने रहिए। आप देख रहे हैं The Nagari News, मैं आपके साथ दीपेंद्र कुमार।